पाकिस्तान में सेक्स्वल हरेस्मेंट के खिलाप आवाज उठाने वाली दो टीवी आंकर्स पर बैन लगा दिया गया है पाकिस्तान में यह बैंस सरकारी टीवी चैनल पी टीवी की दो आंकर्स पर सेक्सुल हरेस्मेंट के मुद्दे पर आवाज उठाने के बाद लगा है बैं की गई आंकर्स का नाम तंजीला मजहर और या स्फीन जमाल बताया जा रहा है खबरों के मुताबिक 20 जनवरी को पी टेवी मैनेजमेंट ने एक सरक्यूलर जारी किया था जिसमें बताया गया कि ओगनाजीसन के कुछ इंपलॉईस सोसल मीडिया पर कमेंट कर रहे हैं उनके इन कमेंट से ओगनाजीसन की छवी खराब हो रही है वे फोरण 24 घंटे के अंदर अपने कमेंट्स डिलीट करें यह कमेंट अपनी बात रखते हुए सोसल मीडिया और टॉक्सों में किये गये थे लेकिन चेतावनी के बाद भी इन दोनों आएंकर्स ने ना तो कमेंट डिलीट किये और नहीं इस बात के लिए माफी मांगी 22 जनवरी को दोनों टीवी एंकर्स प्राइविट टीवी चैनल एक्सप्रस के टॉक्सों में भी सामिल हुई और उन्होंने प्रोग्राम के दौरान फिर से इस बात को दोहराया जिसके चलते तंजिला मजहर और रियास्फिन जमाल पर प्रतिबंध लगा दिया गया पी टीवी के कंट्रोलर हवीबुर रहमान के मताबिक पी टीवी निउस से जुड़े किसी भी प्रोग्राम में दोनों के भाग लेने पर रोख के साथ साथ मामले की मजिस्ट्रेट द्वारा जाच करवाई जा रही है वहीं मामले का खुलासा होने के बाद पाकिस्तान में लोगों ने इन दोनों एंकर्स की बात का जबरदस तरीके से समर्थन किया है और पी टीवी के इस कदम की जम कर आलोचना की जा रही है